जय हिंद, वंदे मातरम। अब की बार आप पेपर दोगे तो मेरिट लिस्ट कितनी हाई जाएगी या कितनी लो जाएगी और कितने नंबर पर जीडी, टेक्निकल, क्लर्क, एनए या टेक्निकल में आपका नंबर आ सकता है। तो आपको कम से कम कम से कम या ज़्यादा से ज़्यादा कितने नंबर लेने होंगे, दोनों बात मेरी समझना, कम से कम या ज़्यादा से ज़्यादा। और इस बार जो पेपर होगा वो भी टफ होगा, वो भी टफ होगा क्योंकि फरवरी जो मार्च में पेपर हुआ था वो लीक हो गया था। इसके आधार पर अब का पेपर आपके लिए बहुत कठिन आएगा। अगर आपने पेपर में बैठते समय कोई भी चूक की तो आपका सीधा बाहर कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, मैं आपको बता देता हूँ कि GD, tradesman, clerk, technical, NA में आपको कम से कम कम से कम या ज़्यादा से ज़्यादा नंबर कितने लेने होंगे जिसके बीच में आपका नंबर आ जाएगा। तो आप ये वीडियो पूरी देखना, मैं आपको बताऊंगा जो अब हमारा पेपर होने वाला। ये एक बोल सकते हैं कि डेमो के आधार पर आपको वीडियो दे रहा हूँ, एक नेक्स्ट वीडियो और लेके आऊँगा, उसमें मैं आपको एक एक जो पॉइंट है वो क्लियर करूंगा कि लगभग आपको इतने क्वेश्चन करने ही करने हैं तभी आपका नंबर आ सकता है, ठीक है। क्योंकि भाई जैसी गलती हमने की थी, अगर आप ऐसी गलती करोगे तो भाई देखो मैं आपको बता दूं सीधी सी बात, आपको भले बुरी लगे, क्योंकि जैसी गलती हमने की थी अगर आप ऐसी करोगे तो भाई आपका नंबर नहीं आएगा, आपका नंबर नहीं आएगा, आप मेरी तरह आर्मी में नहीं लग सकते हो। बस ये कि मैं आपको जानकारी वो मैं आपको प्रोवाइड कराता रहता हूँ, ठीक है। तो आप हमारी जैसी गलती ना करें, आप अच्छे से अच्छे तैयारी करें जिससे आप एक ही झटके में यानी कि एक ही बार में अपना पेपर क्लियर कर दें और आपका सिलेक्शन इंडियन आर्मी में हो जाए। तो आप सबसे पहले हमारे वीडियो को कर दो लाइक, और जो भाई पहली बार वीडियो देख रहा है, आपने हमारी वीडियो पहली बार देखी है, हम आपसे बोलें जो भाई नया है तो भाई देखो नीचे रेड बटन है, साइड में भी आपको शो रहा है, उसे प्रेस कर देना। रेड बटन को प्रेस करके बेल के आइकन को ऑल पर सेट कर देना, आगे वीडियो को शेयर कर देना लास्ट में, जिससे बच्चों को पता चल जाए कि लगभग इतने नंबर लेने पर हमें जीडी, टेक्निकल, क्लर्क, ट्रेडमैन या एनए में नंबर आ सकता है, ठीक है। तो देखो मैंने यहाँ पर जीडी के बारे में आप देख सकते हैं, जीडी, ट्रेडमैन, क्लर्क, ठीक है, क्लर्क, टेक्निकल और एनए। और एनए की भर्ती आप सभी को पता है, एनए की भर्ती ये क्या है दोस्तों, परमानेंट, परमानेंट हमारी ये भर्ती है एनए की। तो यहाँ पर एनए के बारे में हम बाद में बात करेंगे, पहले मैं आपको जीडी के बारे में बता देता हूँ। भाई देखो जीडी में अब की बार जो मेरिट लिस्ट जाएगी दोस्तों 170 यानी कि 175 प्लस जाएगी। अब ये मत बोलना इतनी हाई क्यों, क्योंकि लगभग बोल सकते हैं कि और बच्चे बोलेंगे कि कि 100 यानी कि 160 में या 150 में आराम से नंबर आ जाता है। तो भाई देखो ऐसी ऐसी अफवाह ऐसे भरोसे में मत रहना, क्योंकि इस बार आपकी मेरिट लिस्ट 170 प्लस जाएगी। क्यों? क्योंकि भाई अग्निवीर की भर्ती है, पेपर भी टफ आएगा और ज़्यादातर वही बच्चे सिलेक्ट किए जाएंगे जो टॉपर होंगे। अब इसमें काफ़ी बच्चे ऐसे होंगे जिनके पास एनसीसी भी होगा, जो रिपब्लिक रिपब्लिक डे में भी गए होंगे, ठीक है, जो रिपब्लिक डे जो 26 जनवरी में भी उन्होंने भाग लिया होगा, वो सीधा क्या है कि भर्ती उन्होंने क्लियर करी है, सीधा उनका सिलेक्शन होगा बस। तो वो बच्चे सबसे पहले लिए जाएंगे, यानी कि वार वीडो वाले लिए जाएंगे, फिर ये लिए जाएंगे, उसके बाद आपका नंबर आएगा, आपके पिताजी का रिलेशन है, भाई का रिलेशन। पिताजी वाले को कितने नंबर मिलेंगे, 20 नंबर ओनली, ठीक है। तो उनसे ज़्यादा कुछ फ़र्क तो इतना आप देखो मैं आपको बता दूं पड़ेगा नहीं। अगर मेरिट अगर वहाँ पर वैकेंसी कम आती है तो इनसे ज़्यादा कुछ फ़र्क पड़ेगा नहीं। क्यों? क्योंकि भाई देखो अगर आपने पिताजी वाले भाई ज़्यादातर जिनका पिताजी का रिलेशन है, मैंने देखा है कि भाई एक तो उनका एक मेन मिस्टेक, सबसे बड़ी मिस्टेक वो करके चलते हैं, अठासी का फिजिकल करते हैं, ठीक है, फिर वो सोचते हैं कि यार बीस नंबर कोई ना हमने पिताजी के मिल गए तो कितने हो गए दोस्तों, ये हो जाते हैं आपके एक सौ आठ नंबर। अब वो कहते हैं कि यार एक सौ आठ नंबर हुए, चलो कोई नहीं, और हम लगभग यानी कि जीडी के बता रहा हूँ मैं आपको, जीडी में कि कम से कम तीस क्वेश्चन सही कर देंगे। तीस क्वेश्चन सही करने के बाद आपको कितने साठ नंबर मिलेंगे, क्योंकि एक क्वेश्चन होता है दो नंबर का, ठीक है, जीडी वालों और ट्रेडमैन वालों के लिए, ठीक है। तो उन्होंने साठ नंबर यहाँ पर मिल गए, तो उनके दोस्तों हो जाते हैं one sixty eight number, one sixty eight number. और देखो मेरिट लिस्ट एक सौ पिछहत्तर तक जा रही है और उन्होंने one sixty eight, one sixty eight, तो कितने नंबर का मैं आप ही बताओ, ओनली सिर्फ सात नंबर की वजह से, कितने, सात नंबर की वजह से दोस्तों वो छट जाएगा मेरिट लिस्ट में, ठीक है, वो ये गलती करते हैं। तो भाई देखो जीडी में कम से कम भाई एक सौ पिछहत्तर तक मेरिट लिस्ट जाएगी, मेरी बात ध्यान रखना, ठीक है। और ज़्यादातर भाई रहती है वैकेंसी के ऊपर, अगर सेंटर में वैकेंसी आई है सौ और बच्चे बैठे हैं कितने भाई उसमें एक सौ बीस, तो भाई इसमें जो मेरिट लिस्ट बनेगी, मेरी बात ध्यान रखना, अगर इसमें मेरिट लिस्ट बनेगी तो भाई वो ज़्यादा से ज़्यादा एक सौ बीस तक बनेगी, ज़्यादा नहीं बनेगी, एक सौ बीस, एक सौ तीस ऐसे बनेगी, इतनी हाई नहीं जाएगी, इतनी रहेगी, क्योंकि भाई उसमें सौ वैकेंसी और बच्चे कितने बैठे हैं एक सौ बीस, यानी कि बीस बच्चे ओनली फालतू बैठे हैं बस। अब भाई सौ सौ लगे जाएंगे, बीस बच्चे में से वही बच्चे चटेंगे जिन पे एग्जाम नहीं निकलेगा, जो एक प्रकार से बहुत वीक रहेगा, ठीक है। तो बात डिपेंड ये करती है, अगर सेंटर में वैकेंसी ज़्यादा आती है तो मेरिट लिस्ट बनती है लो, अगर सेंटर में वैकेंसी कम आती है, मान लो कि पचास वैकेंसी आती है और बच्चे आ जाते हैं हज़ार, तो भाई मेरिट लिस्ट बनती है आपकी एक सौ नब्बे, एक सौ, एक सौ पचानवे, एक सौ अस्सी, इतनी हाई जाती है। क्यों? क्योंकि भाई वैकेंसी तो कम है और बच्चे आ गए ज़्यादा। अगर वैकेंसी ज़्यादा होती, मान लो कि वैकेंसी अगर होती हज़ार और बच्चे आते हैं दो हज़ार, तो भाई जब भी मेरिट लिस्ट इतनी हाई नहीं बनती, ज़्यादा से ज़्यादा डेढ़ सौ, एक सौ चालीस इसके लगभग बनती, मीडियम बनती, ठीक है। तो यहाँ पर ट्रेडमैन में आपको बता दूं, ट्रेडमैन में दोस्तों एक सौ अस्सी इसलिए जाएगी क्योंकि हर किसी सेंटर में कितनी वैकेंसी है मैं आपको बता दूं, हर किसी सेंटर में अब की बार जो ट्रेडमैन की वैकेंसी निकल रही है बहुत ही कम देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर कितनी देखने को मिल रही है, मैंने जो वीडियो डाली थी किसी में भाई छः वैकेंसी है, किसी में आठ, तो किसी में दो, किसी में चार, तो किसी में पाँच, तो किसी किसी में पंद्रह, तो किसी किसी में बीस। तो भाई इस हिसाब से वैकेंसी आ रही ट्रेडमैन में। तो ट्रेडमैन में भाई आपको बहुत ही टफ तैयारी करके चलनी होगी, तभी आपका सिलेक्शन आएगा। और इसे इसके बाद जो वीडियो आएगी उसमें मैं आपको पॉइंट टू पॉइंट क्लियर करूंगा, अभी आपके काफ़ी डाउट रह जाएंगे, ठीक है। और सीधी सी बात आपको बता दूं भाई, देखो जीडी में जब आप पेपर दो कम से कम भाई 35 से 40 क्वेश्चन सही करना, इनमें से गलत का तो एक भी नाम नहीं होना चाहिए। ट्रेडमैन में भाई कम से कम 40 प्लस 45 क्वेश्चन सही होने चाहिए, ठीक है। अगर आपकी मेहनत है तो भाई ये सही होने से यानी कि कोई नहीं रोक सकता, आप सही करोगे, ठीक है। अगर बात आती है क्लर्क की, तो भाई क्लर्क में देखो आपको बता दूं, क्लर्क में 170 तक इसीलिए रहेगी, ज़्यादातर क्लर्क की भर्ती हर किसी सेंटर में है नहीं, क्लर्क वाले ही बच्चे अपने सेंटर की भर्ती देख पाते हैं, सेल्फ सेंटर वाले, और वहाँ पर बच्चे भी कम आते हैं, जो ज़्यादातर हमारी तरह वीक रहता बच्चा वही रह जाता, बाकी 170 तक आराम से इसकी मेरिट लिस्ट जाएगी। जो एक क्वेश्चन होता है इनका वो चार का होता है, नेगेटिव मार्किंग सभी ट्रेडों में होती है। टेक्निकल में दोस्तों एक सौ पचासी इसलिए जाएगी, हर कोई बंदा टेक्निकल की भर्ती हर किसी सेंटर में देख सकता है, सेल्फ सेंटर वाला भी अदर सेंटर वाला भी, ठीक है। तो उसमें ज़्यादा कंपटीशन रहेगा, बच्चे देखेंगे कि मुझे टेक्निकल में जाना है, क्योंकि टेक्निकल में भी परमानेंट होने के ज़्यादा चांस है, तो एक सौ पचासी तक आपकी मेरिट लिस्ट जाएगी। तो एनए की भर्ती दोस्तों परमानेंट है, और इसमें भाई वही बच्चे सिलेक्ट किए जाएंगे जो भाई कम से कम एक सौ नब्बे नंबर रहेंगे, बायो के साथ उनको एनए की भर्ती देखनी है, ठीक है। और एक सौ नब्बे नंबर वही बच्चा लेगा जो भाई एकदम बायो के एकदम जो अच्छे तरीके से जानता हो, जो अच्छा एकदम टॉपर हो पढ़ने में, तो वो कम से कम भाई एक सौ नब्बे या एक सौ अस्सी तक भाई कम से कम इसकी बनेगी, क्योंकि भाई अग्निवीर है, इतनी तो वो मांगेंगे ही मांगेंगे, ठीक है। तो ये इसके आधार पे आपकी मेरिट लिस्ट टकेगी। और देखना मैं आपसे कोई वैसे नहीं मान रहा, जब आपका रिजल्ट आएगा ना, जब आपके सामने सब कुछ शो हो जाएगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही, जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, आगे वीडियो को शेयर कर देना। जय हिंद।